Hey guys, welcome back to my YouTube channel Vianet Health. Navratri का त्योहार शुरू हो रहा है। नवरात्रि के नौ दिनों तक भक्त देवी माँ की पूजा अर्चना करते हैं। इस दौरान देवी माँ को प्रसन्न करने के लिए लोग उपवास भी करते हैं। व्रत रखना न सिर्फ धार्मिक लिहाज से बल्कि साइंस ने भी इसे फायदेमंद बताया है। हालांकि जो लोग पहली बार navratri ka vrat रखने जा रहे हैं उनके लिए कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना बेहद जरूरी है, जिससे व्रत के दौरान उन्हें किसी भी तरह की कोई भी स्वास्थ्य समस्या ना हो पाए। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे टिप्स जिन्हें फॉलो करके आप हेल्दी और फिट रहेंगे। नंबर एक, दूध या उससे बनी चीजें। दोस्तों, नवरात्रि के उपवास में मौसमी फलों और सब्जियों के साथ साथ सेंधा नमक, नेचुरल शक्कर जैसे कि गुड़, खजूर या फिर शहद का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जहां तक हो सके आप फलों को भी अपनी डाइट में शामिल करें। इसके साथ ही आप व्रत में दूध या उससे बनी चीजें खा सकते हैं। नंबर दो, खुद बनाए खाना। दोस्तों, नवरात्रि के व्रत के दौरान आप खुद से हेल्दी डाइट बनाएं। व्रत के दौरान कुट्टू के आटे की बनी चीजें आप खा सकते हैं। ये हेल्थ के लिहाज में काफी ज्यादा अच्छी मानी जाती हैं। आप कुट्टू के आटे के साथ आलू की टिक्की बनाकर भी खा सकते हैं। नंबर तीन, प्रेग्नेंट महिलाएं रखें ध्यान। दोस्तों, आमतौर पर हेल्थ एक्सपर्ट गर्भवती महिलाओं को इस व्रत को रखने की सलाह नहीं देते हैं, लेकिन अगर आप ये फिर भी व्रत रखना चाहती हैं तो दिन में तीन बार नारियल पानी का सेवन करें और कुछ समय के अंतराल में फल खाते रहें। ऐसा करने से आपका पेट भी भरा रहेगा, आप भी स्वस्थ रहेंगी और आपका बच्चा भी स्वस्थ रहेगा। नंबर चार, खुद को रखें हाइड्रेट। दोस्तों, व्रत में हेल्दी रहने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप जितना हो सके खुद को हाइड्रेट रखें। दिन में करीब दो से तीन लीटर पानी पिएं। हाइड्रेट रहने पर शरीर को ज्यादा परेशानी नहीं होती है। नंबर पांच, नट्स खाएं। दोस्तों, आप व्रत के दौरान नट्स को भी खा सकते हैं। नट्स में तमाम पोषक तत्व होते हैं। हालांकि नट्स को खाने से पहले आप भिगो लें, इससे शरीर को ज्यादा फायदे मिलेंगे। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.